मेरी लाइफ ना पूरी की पूरी सप्राइस से भरी पड़ी है कल रात को मैं अपने माइनक्राफ के वर्ल्ड में सो रहा था और जैसे ही मैं उड़ता हूँ मैंने देखा मैं सिर्फ एक ब्लॉक पे खड़ा हूँ और पचास उर्फ एक खड़ ओवर एक्टिंग के विच्छ में तो देखो हमारा जो सर्वाइवल वाला सीरीज है वो कहीं नहीं गया है मैं एक नहीं सीरीज चालो कर रहा हूँ जिसका नाम है वन ब्लॉक अब तुम मैंसे जिन जिन लोगों को नहीं पता इसपे क्या होता है इसपे एक ब्लॉक होता है हाँ एक ही ब्लॉक होता है इसपे देखो एक ब्लॉक होता है और इस एक ब्लॉक को तोड़के तुमको अलग-अलग ब्लॉक्स मिलते हैं देखो one block तो सभी खेल रहे हैं लेकिन अपना वाला one block थोड़ा different होगा देखो ये वाले one block पे मैं एक भी बार अगर मरा तो series खता हूँ ज्यादा हो गया अच्छा दो बार अगर ये series में मैं चार बार मरा तो उसी time से पूरी की पूरी series restart हो जाएगी और हम वापिस से शुरू करेंगे one block देखो ये तो मेरा challenge है मेरे पास तुम लोगों के लिए भी एक challenge है देखो तुम लोगों का challenge क्या है कि तुम जैसे ही video चालू करो तो तुमको like दबाना है और channel पे नए होतो subscribe करना है तो चलिए ये शुरू करते है ये है हमारा पहला block dirt okay the block will regenerate yes ये है दूसरा it is an infinite block okay it spawns more than dirt okay okay wood किया इस दे spawn इस बार ये हमारा इस world का पहला chest है क्या होगा इस chest में diamonds emeralds मैं क्यों ही उम्मिट करता हो इन चीजों से अरे इतनी खराब किसकी किस्पत होती है चन से जो टूटे कोई सपना जग सुना सुना लागे जग सुना सुना लागे अभी देखो हमें क्या करना है हमें हमारा एक chest रख देते और इस पर सारा सामान रख देते मेरे को खुद पर confidence है कि मैं नहीं घिरूंगा शायाद लेकिन क्या पता गेम कोई charges करे मेरे को मारने की तुम्हें सारा का सारा सामाल इस chest के अंदर save कर दियाओ ओ हेलो सर वेलकम टू माई चार ब्लॉक की जमीन देखो मेरे यहां जूबी आता है वो बिना नाम के जाता नहीं है आज से तेरा नाम है लैला तो हम और हमारी लैला इस चार कट समझ रहो और यहां पर हमें एक और chest पिला है इस chest के अंदर क्या होगा if you fall your items are gone place a block under the infinite block अगर यह हमको एक water bucket देदेगा तो मैं पक्का नीचे जाके place करूँगा ओ चैस इस आइटम में help with that क्या है इसके अंदर मतलब यह गेम हमारी बाते सुनता है यह तो बड़ा अच्छा गेम है नाइस देख मेरे पास आना ठीक है किरना मत किरना मत थैंक्यों अभी इसको लिया हमने इसको डाला इधर अब करते हम देखो मैं नहीं मरूंगा ठीक है मेरे को बरोसा है मेरी शक्तियों पर और हो गया ready for an adventure यह भी कोई पूछने की बात है चेस्ट मिला हमें और इसमें से दिल भी निकल रहा है मैं और मेरी लैला देखते ही यह क्या है इस चेस्ट का नाम है benevolent gift benevolent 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 गुगल करने दो इस चेस्ट का नाम है benevolent benevolent gift है हमारे पास इस पे हमें मिली है एक torch देखो तुम लोग पूछ रहे थे मेरा 14 का plan क्या है बस यह है मैं लैला यह benevolent और यह torch ओके अप्ग्रेड इन 8 seconds अभी क्या अप्ग्रेड होकर इस पे से diamonds निकलेंगे अभी न पहला हम क्या करते है इसको बना देते हैं प्लैंक और प्लैंक बनाने के बाद एक बना लेते हैं हमारा crafting table और इस table को मैं रख देता हूँ इधर यह बाकी के प्लैंक को इधर इधर हम बना लेते हैं stick यह बन गई हमारी stick अभी इसको इधर इधर और एक दो तीन यह हो गई pickax इधर इधर और यह हो गई हमारी shovel यह दो चीज़े जो हमारी काम की है ओ वाटबलन नाइस ए तो धक्का क्यों दे रहा है एलो ओ इसका नाम हम रखेंगे मजनू मजनू बाइ मजनू बाइ मजनू बाइ मजनू बाइ नाम सुना ना मेरा इसका मतलब यह कि लहला को मजनू मिल गया कोई बात नहीं बजरंग दल ओपी हम चालू करते हैं अपना काम जय सिर्याम यह पांच बाइ पांच ब्लॉक की दुनिया में आपका स्वागत है थैंक्यू मैं समझ गया तू वेलकम बोल रहा है इसका नाम हम रखेंगे राजू अभी देखो यहां बना स्पेस की प्रॉब्लेम हो रही है मैं काम करता हूँ इसको न और ज्यादा प्लैट्फों को यो ये न थोड़ा सा एरिया हमारा बत चुका उसकों बाद मैं करते हैं कबर मेरे को यह लग रहा है कि मैं शाहिट से इसके नीचे ना भी गिरू लेकिन यह जो मेरे पैड्ट है राजू लैला मजनू ये कभी भी नीचे गिर सकते है तो मैं काम करता हूँ वैं बना लेता तो बन गई हमारी एक्तम नहीं नवेली फैन सिदर अभी मैं गैरेंटी से बोल सकता हूँ इस पे से कोई नहीं घिरेगा नाई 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 अरे क्यों जाना है तेरे को उपर हेलो नीचा नीचा नीचे नीचे भाय अगर है मैं यहाँ से नीचे घिरूंगा ठड़ का इसा लगेगा ओओह नाईस भेडा यह हमारी हा इसका नाम हम रखेंगे बुल्ला मेरा नौहीं को यह deactiv Lakes। ओके दोदुमूर्गी मुर्गी मैम वेलकम मेरल वर्ड देखू इसका नम चुन्नी इसका नम मुन्नी तो स्र आपका स्वागत है इस दुन्यामे उख से तेरा नाम इबू हटेला नौहाँ मेरा आम है इबू हटेला तो तो नीचे घिराता ना राजू वापीस आ गया वी यह लास्ट एंप इसको घिराने के लिए उदर से कूटके इसको घिराया था इसने और यह वापीस इसको धकेल के नीचे भेक रहा है अभी हमेरे पास ना बहुत चारा भूट बगेरा आ चुका है और यह वाली जगाना बहुत जड़ा ओवर पॉपुलेटड हो चुकी है अब हम क्या करते इस पूरे के पूरे प्लैटफॉर्म को बढ़ा कर देते अभी यह जो हमरे प्लैटफॉर्म है वह 9x9 का है मेरे दिमाग में बहुत बढ़िया वाली डिसाइन है तो हम उस डिसाइन से पूरा का पूरा आइलेंड को बनाएंगे जो लास्ट पर बहुत ज्यादा कूल लगेगा यह ले लिए मैंने प्लैंक टीमें जाके अरे स्पेलिंग को क्या हो गया मेरे अस्लैप्स और यह बना लिए हमने बहुत सारे स्लैप्स अभी देखो हमें क्या करने एक दो टीन चार और यह होगे हम अबरा सेंटर वाला ब्लॉक इसको डाल दिया मैने एक प्लैंक तो यह बन चुका हमारा एक डाइमंड थोड़ा बहुत डाइमंड की तरह लग रहा है वो देखो उदर जो लास्प में एक जो ब्लॉक है उसको निकालना मैं भूल चुका हूँ उसको भी हम निकालते उसके बाद यह एराउंड थोड़ा सा डाइमंड की तरह दिखेगा अभी हमें क्या करना है यह जो बीच का जगा है इसको पूरा का पूरा डर्ट ब्लॉक से फिल करना है इतना पार्ट कवर हो चुका है बागी का पार्ट के लिए हमें बहुत सारा और डर्ट चाहिए तो भी हम वापिस माइन करना शुरू करते हैं उसके एक ब्लॉक को ओ एक और मुर्गी एक काम करते हैं पहले नम उस एरिया को फिल कर देते हैं ताकि यह लोग वहाँ पर भी जा सके और वहाँ पर गुम सके एक जो हमारा यह वाला जो पार्ट है यह बच रहा है I guess इसके लिए हमें और पंदरा से बीस डर्ट ब्लॉक चाहिए होंगे एक और benevolent chest देखते हैं इसके अंदर क्या है इसके अंदर तो कुछ अच्छा हो गए शायद से इसके अंदर diamonds होंगे upgrade in 18 seconds okay many a monster roam through dark hollows you have reached face to the underground देखो अभी अमरे पास enough dirt blocks तो नहीं है तो मैं यह सूच रहा हूँ तो अभी अमरे पास जितना भी dirt है जो की एक grass block है अमरे पास इसको डाल देते और बाकी का जो area है उसको अभी के लिए plank से cover कर देते इसको हम बाद में upgrade कर देंगे dirt में देखो अभी के लिए यह इतना बुरा भी नहीं लग रहा शायद से यह देखो यह मैंने इदर इनको डाल दिया अभी मेरे पास नहीं यह जो fence है इसको मैं पूरा का पूरा boundary में लगा देता हूँ फाइनली यह बन चुका है हमारा पूरा फैंस से cover कर दिया है बिना फैंस के वैसे तो यह अच्छा लगता है लेकिन हमें फैंस डालनी पड़ी वरना फिर मेरे यह प्यारे प्यारे जो दोस्ट लोग है वो सब नीचे घिर जाते तो आज के वीडियो के लिए बस इतना ही अगर तुम लोगों को आज का यह वन ब्लोक वाला एपिसोड अच्छा लगाओ तो इसको लाइक करो शेर करो चैनल पे नए हो तो सस्क्राइब करो और मैं चाहता हूँ परसनली की यह हमारे चैनल का सबसे बेस सीरीज बने तो प् मिलते हैं तुम लोगों से अगली वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई